देखो जैसे हम लोगों ने भी देखा था कि tangent की length under root S one होती है, है ना। अच्छा, ये जो कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट है इसकी इक्वेशन क्या होगी ये निकालना हम लोगों ने सीखा था। इक्वेशन है ना, इक्वेशन है ना, कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट की इक्वेशन क्या होगी ये निकालना हम लोगों ने सीखा था। ये बिल्कुल वैसा ही होता है जैसे हम tangent को निकालते हैं x x one y y one करके, ठीक है। अब देखो ध्यान दो, अब हम इस कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट की लेंथ को निकालेंगे, है ना। देखो अब हम इस ए बी की लेंथ को फाइंड करेंगे, है ना। कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट की लेंथ को देखो अब हम लोग यहां पर निकालने जा रहे हैं। देखो एक काम करते हैं, इस एंगल को थीटा मान लें तो ये वाला पूरा एंगल कितना हो जाएगा बोलो, 90 माइनस थीटा हो जाएगा। देखो ध्यान दो, अगर हम यहां पर देखो triangle ए एम सी को देखें, ए एम सी है ना, तो देखो ये एंगल 90 है, है ना। देखो हम काम करें, कॉस थीटा को निकालें तो क्या होगा, A M by R cos theta है ना। देखो बेस अपॉन हाइपोटेनियस, ये क्या हो गया बोलो, कॉस थीटा, ठीक। अच्छा इसी प्रकार देखो अगर हम triangle पी है ना ए एम पी ले लें, देखो triangle A M P, A M P, देखो ए एम पी में देखो ये एंगल 90 है, है ना, और देखो ये 90 माइनस थीटा है, इसमें हम क्या करते हैं देखो फिर से कॉस को लगाएं तो कॉस 90 माइनस थीटा तो क्या होगा देखो बेस, बेस क्या हो गया देखो ए एम और अपॉन हाइपोटेनियस क्या हो गया बोलो ए पी, ध्यान दो ए पी है ना, ठीक है। देखो क्या हुआ, इस एंगल को देखें तो कॉस 90 माइनस थीटा बराबर बेस अपॉन हाइपोटेनियस। देखो ध्यान दो ये हो गया कॉस थीटा बराबर ए एम बाई आर और कॉस 90 माइनस थीटा को कह सकते हैं साइन थीटा बराबर ए एम, ए एम और by A P, A P कितना हो गया देखो एल हो गया। ए पी को हमने क्या मान रखा है एल, ध्यान दो। अब हम क्या करें देखो इनको स्क्वायर करके ऐड कर दें, cos square theta plus sine square theta कितना होता है वन होता है, ये बात हमको मालूम है। कॉस थीटा की वैल्यू पुट करोगे तो ए एम का square upon R square plus देखो ये क्या हो गया ए एम का स्क्वायर बाई एल स्क्वायर बराबर वन। देखो ए एम का स्क्वायर कॉमन ले लिया तो one by R square plus one by L square equal to one, ठीक है। अब देखो ध्यान दो यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ से ए एम का स्क्वायर एलसीएम लिया तो L square plus R square upon R square L square बराबर वन। देखो यहाँ से ए एम का स्क्वायर क्या आ गया R square L square upon R square plus L square. देखो ए एम क्या आ गया, ये हो गया R L upon under root R square plus L square. देखो ये ए एम आ गया ना, ए एम। अब देखो जो ए बी होगा ना, ए बी ये क्या होगा, ये ए एम का डबल होगा, है ना। देखो ये यहां से ए एम निकला, ए बी ए एम का डबल होगा तो ये हो जाएगा ट्वाइस ए एम, और ए एम की देखो वैल्यू क्या है, तो हो जाएगा two L R upon under root R square plus L square. इस बात को हम याद कर लें कि कॉर्ड ऑफ, देखो ये ए एम की वैल्यू पुट कर दी तो क्या हुआ, देखो ये कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट की लेंथ है, लेकिन ये सिर्फ सर्कल के लिए है, ध्यान देना ये सिर्फ सर्कल के लिए है, ओनली फॉर सर्कल। जैसे मैंने बताया था कि Tangent की length under root S one ये सिर्फ सर्कल के लिए होती है, उसी प्रकार ये कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट की लेंथ जो हमने निकाली है two L R upon under root R square plus L square, ये सिर्फ सर्कल के लिए याद रखो। एल क्या है, एल है इस Tangent की लेंथ जो कि रूट एस वन होती थी, है ना। एल क्या है, एक्सटर्नल पॉइंट से ड्रॉ किए गए Tangent की लेंथ जिसकी वैल्यू रूट एस वन होती थी। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है। आपको याद होगा मैक्सिमा मिनिमा के क्वेश्चन में भी ये रिजल्ट एक जगह पर डायरेक्ट मैंने यूज किया था, है ना। तो इसीलिए इसको हम याद रखें और कोऑर्डिनेट में ये बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है। कैसे आया, ये सिंपल अपना टेंथ क्लास का मैथ्स है, इसमें कोई इलेवन ट्वेल्व का मैथ्स नहीं लगा, सिंपल टेंथ क्लास के मैथ्स का यूज़ किया है, ज्योमेट्री को यूज़ करके इस रिजल्ट को हमने यहाँ पर प्रूफ किया, ठीक है। लिखो जरा बच्चों ध्यान से इसको पहले।